हाय गाइस, आज की वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ daily wear saree draping tutorial using only one pin. तो गाइस वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। वीडियो को एंड तक देखें, अच्छी लगे तो लाइक जरूर करते रहना। साड़ी अगर आपको पसंद आती है, साड़ी मैंने फ्लिपकार्ट से खरीदी है, साड़ी की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, अफोर्डेबल प्राइस में आपको बहुत सुंदर साड़ी रिसीव होगी। साड़ी में कोई भी शिकायत का मौका आपको नहीं मिलेगा। शेप बियर की बात करूँ तो शेप बियर मुझे रिसीव हुआ है इंस्टाग्राम स्टोर यस क्लॉथ से। तो अगर आपको शेप बियर भी पसंद आता है तो मैं अपनी इंस्टा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, वहां आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। शेप बियर की क्वालिटी भी गाइस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मैंने काफ़ी सारे शेप बियर देखे हैं पर उसमें से मुझे इसकी क्वालिटी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। काफ़ी अच्छा फैब्रिक है इसका। तो चलिए अभी हम साड़ी ड्रेपिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपनी साड़ी में एक राउंड लगाते हैं। देखिए जहाँ से हम राउंड लगाना स्टार्ट करते हैं वहीं पे हम अपने राउंड की एंडिंग करते हैं। एकदम नीट एंड क्लीन तरीके से टाइट फिटिंग वाला राउंड लगा के कंप्लीट करेंगे। उसके बाद जितनी भी साड़ी हमारी ऊपर बचती है उसे हम इस तरीके से पेटीकोट में टक कर लेंगे। तो गाइस आज मैं आपके साथ जो भी साड़ी ड्रेप करने वाली हूँ इसमें मैं एक ही पिन का यूज़ करूँगी। तो वीडियो को आप एंड तक देखें एंड आप भी इसी तरीके से एक ही पिन में परफेक्ट फिटिंग के साथ साड़ी ड्रेप कर सकते हैं। तो देखिए गाइस हमने राउंड लगा के कंप्लीट कर लिया है। अभी हम आते हैं अपने सेकंड स्टेप पे। सेकंड स्टेप में हम हमेशा अपनी पल्लू बनाते हैं। तो पल्लू के लिए आप जब भी प्लीट्स बनाओ डेली वेयर में, स्पेशली अगर आप अपने लुक को अट्रैक्टिव दिखाना चाहते हो तो आप हमेशा अपनी शोल्डर प्लीट्स को पतला ही बनाएं, बहुत ज़्यादा चौड़ी प्लीट्स ना बनाएं। बहुत ज़्यादा चौड़ी प्लीट्स जो बनती हैं वो हमारे लुक को काफ़ी ज़्यादा फैटी दिखाती हैं एंड आपकी हाइट भी थोड़ा सा दब जाती है। इस वजह से हमेशा आपको पतली पतली सी प्लीट्स ही बनानी है। एंड इस साड़ी का जो फैब्रिक है वो प्योर जॉर्जेट, एकदम सॉफ्ट जॉर्जेट वाला फैब्रिक है। तो इसमें प्लीट्स काफ़ी अच्छे से अरेंज भी हो रही हैं। आप देख सकते हो कितनी प्यारी से अरेंज हो पा रही हैं इसमें प्लीट्स। पल्लू प्लीट्स बना के हमने रेडी कर ली है। अभी हम अपनी पल्लू लेंथ निकालेंगे। पल्लू लेंथ निकालने के लिए देखिए इस तरीके से एक हैंड को हम अपने ऊपर की तरफ स्ट्रेट रखेंगे एंड राइट हैंड से हम इस तरीके से वन बाई वन सारी प्लीट्स को अरेंज करना स्टार्ट कर देंगे। तो गाइस यहाँ पे भी मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी, अगर आप अपने लुक को थोड़ा सा स्लिम एंड टॉल दिखाना चाहते हो तो आप अपनी पल्लू लेंथ थोड़ा सा लॉन्ग रखें, घुटने से काफ़ी ज़्यादा नीचे रखें, इससे हमारी हाइट काफ़ी अच्छे से इन्हांस होती है। तो देखिए अभी हम अपनी सारी प्लीट्स को अपने शोल्डर पर रख के यहाँ पे एक पिन लगा लेंगे। पिन आपको जो लगानी है काफ़ी पीछे की तरफ लगानी है, इससे पल्लू आपका बार बार आगे की तरफ नहीं गिरेगा। तो गाइस यही मेरी आखिरी पिन है एंड पहली पिन है, इसके बाद मैं कोई भी पिन का यूज़ नहीं करूँगी एंड मैं आपको बताऊँगी आप बिना पिन के कमर फिटिंग किस तरह बना सकते हो। तो देखिए सबसे पहले आपको अपनी सारी अपर फ्रंट प्लीट्स अरेंज कर लेनी है, देखिए इस तरीके से। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी साड़ी को इस तरीके से कमर पे तिरछा रखना है। ध्यान रहे जब भी आप अपनी साड़ी को कमर पे इस तरीके से तिरछा रख रहे हो तो आपकी साड़ी में कोई भी कमर की तरफ पे फोल्ड नहीं होना चाहिए। देखिए अगर कोई भी फोल्ड पड़ता है तो उसे पहले ओपन कर लें, कोई भी क्रीज ना रहे, एकदम इस तरीके से फिनिशिंग से प्लीट्स बन के आए, मतलब एकदम प्लेन साड़ी आपकी रहनी चाहिए। उसके बाद देखिए इस तरीके से अपनी साड़ी को इस तरीके से थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे, यहाँ पे एक नॉट बना लेंगे। देखिए इस तरीके से जब हम अपनी साड़ी को ट्विस्ट कर रहे थे तो हमारी साड़ी में थोड़ा सा प्लीट्स निकल के आ रही थी और नॉट लगाने से क्या होता है, ये साड़ी यहाँ से खिसकेगी नहीं। नॉट की वजह से थोड़ा सा साड़ी यहाँ पे कैडी हो जाती है तो यहाँ से खिसकती नहीं है।
आप इस फैब्रिक को हिला के देख सकते हो, आपकी साड़ी बिल्कुल भी यहाँ से नहीं निकलेगी। तो इस तरीके से आप पिन बिना पिन के हिप प्लीट्स बना सकते हो। तो अभी हम अपनी लोअर प्लीट्स बनाएंगे। लोअर प्लीट्स बनाने के लिए देखिए इस तरीके से सबसे पहले हम जो पहली प्लीट्स का मेजरमेंट लेते हैं, हमें वो प्लीट्स इस तरीके से अरेंज करनी है कि ऊपर से लेकर नीचे तक एकदम एक लेवल में स्ट्रेट आनी चाहिए। फिर उसी के आगे से हम सारी प्लीट्स को इस तरीके से वन बाई वन बनाना अरेंज करना शुरू कर देते हैं। तो गाइस आप देख सकते हो इसमें जो प्लीट्स निकल के आई हैं वो कितनी ज़्यादा प्लीट्स निकल के आई हैं, क्योंकि इसमें जो ब्लाउज था वो इसी में अटैच है, मैंने डिटैच नहीं किया था, इसकी वजह से इसमें प्लीट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे से निकल के आ रही हैं। आप देख सकते हो नॉर्मली हमारी प्लीट्स में मैक्सिमम सात प्लीट्स पड़ती हैं, उससे ज़्यादा नहीं पड़ती हैं, पर इसमें आप देखोगे दस ग्यारह प्लीट्स मैंने बना ली थी। वैसे भी इसकी पल्लू जो साड़ी की लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो गाइस आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे लोअर प्लीट सारी बना के रेडी कर ली है। अभी हमें क्या करना है, देखिए इस तरीके से अपनी प्लीट्स को थोड़ा सा अरेंज करेंगे। जो हमारी प्लीट्स का पीछे वाला पोर्शन होता है उसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठाएंगे एंड इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में टक कर लेंगे। एंड राइट साइड में जो भी फैब्रिक हमारा लूज रहता है उसे इस तरीके से एडजस्ट कर लेंगे। उसके बाद देखिए इस तरीके से सारी प्लीट्स में फिनिशिंग देंगे, मतलब हर एक अपनी लोअर प्लीट्स को इस तरीके से सेपरेट करेंगे, फैलाएंगे। इससे हमारा नीचे से लुक काफ़ी ज़्यादा सुंदर निकल के आता है। तो गाइस आप लोअर प्लीट्स का लुक देख सकते हो कितना प्यारा निकल के आया, प्लीट्स कितनी ज़्यादा घनी निकल के आई हैं। मतलब मुझे इस साड़ी की ये बात बहुत ज़्यादा अच्छी लगी कि इसकी जो लेंथ है वो नॉर्मल साड़ी के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो जिसके कारण इसका लुक और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा था। वैसे ये साड़ी मैंने सिर्फ इसके लुक की वजह से ही मंगाई थी, पर मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये साड़ी इतनी ज़्यादा अच्छी निकलेगी। मुझे ये साड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आई पर्सनली। तो अगर आप इस साड़ी को ख़रीदना चाहते हो तो आप इस साड़ी को डेफिनेटली खरीद सकते हो। इस साड़ी की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। ये है मेरा फाइनल लुक, आप देख सकते हो लुक कितना प्यारा निकल के आया है। एंड एक ही पिन में हमने कितनी परफेक्ट फिटिंग एंड प्लीट्स के साथ साड़ी पहनी है। तो अगर आप भी इन स्टेप्स को फॉलो करते हो तो आप भी इस तरीके से साड़ी ड्रेप कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करते जाना। एंड गाइज अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि ओपन पल्लू में भी इसका लुक कितना प्यारा निकल के आया। मुझे साड़ी का लुक ओपन पल्लू के साथ काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि इसका जो प्लीट्स हैं वो बहुत ज़्यादा घनी थी, तो जिस वजह से फिगर में ना अच्छा सा एक लुक आ रहा था, जिसकी वजह से मुझे बहुत सुंदर लग रहा था इसका। मतलब ये साड़ी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। अब तक मैंने जितनी भी साड़ी खरीदी है ये साड़ी मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई।